गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, ये पार्ट दस है वृत्त, जिसको अंग्रेजी में सर्किल कहते हैं। तो सबसे पहले वृत्त की को आपको समझना पड़ेगा। वृत्त उन असंख्य बिंदुओं का समूह होता है जो एक नियत बिंदु ओ से समान दूरी पर हों। ये देखो, वृत्त पर जो हैं असंख्य बिंदु हैं ये Q one, Q two, Q three, Q four, Q five, Q six, Q seven, Q eight, Q असंख्य वृत्त हैं, असंख्य बिंदु हैं। और इन असंख्य बिंदुओं की दूरी एक नियत बिंदु से समान दूरी है, समान दूरी पर हैं, तो ये क्या कहलाता है? वृत्त कहलाता है। और इस नियत बिंदु को हम वृत्त का केंद्र कहते हैं, केंद्र ओ। और जहाँ पर ये वृत्त, ये बिंदु सारे स्थित हैं, ये बिंदु जहाँ स्थित हैं वो वृत्त की परिधि कहलाती है। माने वृत्त में वह वक्र जिस पर असंख्य बिंदु स्थित होते हैं और केंद्र से समान दूरी पर होते हैं, केंद्र से समान दूरी पर होते हैं, वृत्त की परिधि कहलाती है। त्रिज्या क्या होती है? वृत्त की परिधि, ये परिधि हो गई अब जहां ये असंख्य बिंदु स्थित हैं, तो वृत्त की परिधि पर स्थित किसी बिंदु से केंद्र की दूरी को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। ये जो असंख्य बिंदु हैं और ये केंद्र है, असंख्य किसी एक बिंदु से और केंद्र की दूरी को हम वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। तो किसी वृत्त की असंख्य त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं और किसी वृत्त की सभी त्रिज्याएं लंबाई में समान होती हैं। मतलब एक ही वृत्त की जो त्रिज्याएं होती हैं वो लंबाई में समान होती हैं। एक आता है इसमें जीवा, कॉर्ड। तो जीवा या कॉर्ड किसे कहते हैं? किसी वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं को अगर हम मिला दें ना, ये वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदु हैं, माना एक बिंदु P है और एक बिंदु S है, इन दोनों को मिला दें तो ये वृत्त की कॉर्ड कहलाएगी, माने जीवा कहलाएगी। या एक बिंदु A है और एक बिंदु B है वृत्त की परिधि पर, इन दोनों बिंदुओं को हम मिला दें तो ये बिंदु की, ये इस वृत्त की परिधि कहलाएगी। देख लीजिए, ये P और Q है, इनको मिला दिया हमने, ये PQ वृत्त की जीवा कहलाएगी। ये बिंदु P और R है तो PR को मिला दिया हमने तो ये रे, रेखाखंड PR वृत्त की जीवा कहलाती है। तो इस तरह से इसमें जीवा कौन कौन हो गई? PQ, PR और PS AB, ये जीवाएं कहलाती हैं। केंद्र रेखा, लाइन ऑफ सेंटर, केंद्र रेखा किसे कहते हैं? अच्छा किसी वृत्त का व्यास, किसी वृत्त का व्यास उसकी सबसे बड़ी जीवा होती है भाई। किसी वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कौन होती है? उस वृत्त का व्यास, क्योंकि व्यास केंद्र से होकर जाता है और सबसे बड़ी जीवा कहलाती है। तो सबसे बड़ी जीवा उस वृत्त का व्यास होती है, डायमीटर। व्यास जो है सबसे बड़ी जीवा होती है। ये देखो, लाइन ऑफ़ सेंटर, केंद्र रेखा कि दो या दो से अधिक वृत्तों के केंद्रों से होकर जाने वाली। जैसे दो या दो से अधिक वृत्त हैं, उनके केंद्रों से होकर जाने वाली रेखा को हम केंद्र रेखा कहते हैं। माना इस वृत्त का केंद्र O1 है, इस वृत्त का केंद्र O2 है और इस वृत्त का केंद्र O3 है। तो इन तीनों बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा को केंद्र रेखा कहते हैं। ठीक है, अगला आता है संकेंद्रीय वृत्त, कंसेंट्रिक सर्कल। ऐसे सभी वृत्त जिनका केंद्र एक ही हो, देख लीजिए, एक ही केंद्र से हमने ये वृत्त खींच रखे हैं। एक ही केंद्र, आप एक वृत्त खींचो, फिर उसके प्रकार को बढ़ा दो, फिर दूसरा वृत्त खींचो उसी केंद्र से, फिर प्रकार को बढ़ा दो और उसी केंद्र से तीसरा वृत्त भी खींच दो, चौथा वृत्त भी खींच दो। तो एक ही केंद्र से जितने वृत्त हम खींच सकते हैं वो सारे वृत्त जो हैं संकेंद्रीय वृत्त कहलाते हैं, है ना। और किसी वृत्त को एक रेखा दो बिंदुओं पर काटती है तो वो छेदक रेखा कहलाती है। देखो ये रेखा जो है ए बी रेखा इस वृत्त को दो बिंदुओं एक्स और वाई पर काट रही है तो ये छेदक रेखा कहलाती है, है ना, सीकेंट कहलाता है। और व्यास क्या होता है भाई? व्यास आपने कई बार सुना है, किसी वृत्त की वह जीवा जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती है। ये देखो, ये जीवाएँ खींच रखी हैं मैंने बहुत सारी, ये जीवाएँ खींच रखी हैं। तो सबसे बड़ी जीवा कौन हो गई इनमें? जो वृत्त के केंद्र ओ से होकर जा रही है। ये क्या कहलाती है? व्यास कहलाती है। और व्यास क्या होती है? त्रिज्या की दुगुनी होती है, दो गुणा त्रिज्या, व्यास बराबर दो गुणा त्रिज्या या त्रिज्या बराबर व्यास बटे दो, इस तरह से। वृत्तखंड क्या हो गया? कोई जीवा जब किसी वृत्त को दो भागों में बांटती है, कोई जीवा जब किसी वृत्त को दो भागों में बांटती है तो प्रत्येक भाग एक वृत्तखंड कहलाता है। देखो ये जीवा इस वृत्त की, ये जीवा ये भी खींच दी हमने, तो ये जीवा ये भी इस वृत्त को दो भागों में बांट दे रही है। तो जो छोटा भाग होगा वो कहलाएगा लघु वृत्त खंड, और जो बड़ा भाग होगा वो कहलाएगा दीर्घ वृत्त खंड। दीर्घ माने बड़ा, दीर्घ वृत्त खंड, और ये हो गया नीचे वाला लघु वृत्त खंड। एक होती है उभयनिष्ठ जीवा। यदि कोई दो वृत्त आपस में प्रतिच्छेद कर रहे हो ना, कोई दो वृत्त आपस में एक दूसरे को काट रहे हैं और किन बिंदुओं पर काट रहे हैं? ए और बी बिंदुओं पर काट रहे हैं। तो ए बी को मिला दें हम तो ये उभयनिष्ठ जीवा कहलाती है। ये ए बी जो है उभयनिष्ठ जीवा कहलाती है, क्योंकि ए बी बिंदु ए जो है इस वृत्त में भी है और बिंदु बी इस वृत्त में भी है। ऐसे ही बिंदु ए इस वृत्त में भी है और बिंदु बी इस वृत्त में भी है। तो ए बी को मिला दें हम तो ए बी जो है उभयनिष्ठ जीवा कहलाती है। ये क्लियर हो गई बात। अब देखो वृत्त का चाप, वृत्त का चाप, arc of circle, arc of circle. तो देखो ये वृत्त का चाप, ये वृत्त बना रखा है मैंने और वृत्त का चाप ए बी है, ये चाप ए बी है। तो वृत्त के चाप द्वारा देखो नंबर एक, चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण। तो चाप, चाप ए बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कौन सा है? ये चाप ए बी हो गया। चाप किसे कहते हैं? वृत्त के एक भाग को चाप कहते हैं, वृत्त के एक भाग को चाप कहते हैं। तो ये, ये चाप ए बी के द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कौन हो गया? कोण ए ओ बी, ये कोण ए ओ बी। चाप का मापन, चाप ए बी का कोणीय मापन कैसे करेंगे? देखो चाप ए बी का कोणीय मापन बराबर कोण ए ओ बी, ये हो गया। और चाप का अंश माप, चाप का अंश माप क्या होता है? चाप ए बी का अंश माप बराबर ए, चाप ए बी का अंश माप बराबर कोण ए ओ बी का मान अंशों में। जब कोण ए ओ बी का मान अंशों में हो तो हम उसे क्या कहेंगे? चाप ए बी का अंश माप। अब सर्वांग समवृत्त है, कॉन्ग्रेंट सर्किल्स हैं। सर्वांग सम आपने पढ़े हैं, सर्व अंग सम, जिसके सभी अंग समान होते हैं वो सर्वांग सम कहलाते हैं। तो देखो ऐसे दो या दो से अधिक वृत्त सर्वांग समवृत्त कहलाते हैं जिनकी त्रिज्याएँ समान होती हैं। मतलब जिन वृत्तों की त्रिज्याएँ समान होती हैं वो वृत्त सर्वांग सम कहलाते हैं। जैसे इस वृत्त की त्रिज्या भी तीन सेंटीमीटर है, इस वृत्त की त्रिज्या भी तीन सेंटीमीटर है, तो ये दोनों वृत्त क्या कहलाएँगे? सर्वांग समवृत्त कहलाएँगे। अब देखो एक प्रमेय है आपके पास, सर्वांग समवृत्तों में बराबर जीवाएँ संगत केंद्रों पर बराबर कोण अंतरित करती हैं। सर्वांग समवृत्तों में बराबर जीवाएँ, ये बराबर जीवाएँ हैं, ये जीवाएँ संगत केंद्रों पर, मतलब अपने संगत केंद्रों पर बराबर कोण बनाती हैं, माने ये कोण और ये कोण बराबर होंगे। तो इसके लिए ये दिया हुआ है हमको और सिद्ध करना है हमने कोण ए ओ बी, ये वाला कोण बराबर कोण सी पी डी, ये वाला कोण, कोण ए ओ बी ये कोण बराबर कोण सी पी डी। तो कैसे सिद्ध करेंगे, प्रूफ क्या होगा इसका, उपपत्ति क्या होगी? तो देखो त्रिभुज, त्रिभुज ए ओ बी और त्रिभुज सी पी डी में देखो ओ ए बराबर पी सी ये दिया हुआ है, क्यों, क्यों, क्योंकि सर्वांग समवृत्तों की त्रिज्याएँ समान होती हैं, दोनों वृत्त सर्वांग सम है और दोनों वृत्तों की त्रिज्याएँ समान होंगी क्योंकि दोनों वृत्त सर्वांग सम है। तो ओ ए बराबर पी सी हो गया, ओ बी बराबर पी डी, ये भी सर्वांग समवृत्तों की त्रिज्याएँ हैं और सर्वांग समवृत्तों की त्रिज्याएँ बराबर होती हैं। और तीसरा ये ए बी बराबर सी डी ये दिया हुआ है, ये जीवा वृत्तों में बराबर जीवाएँ, तो बराबर जीवाएँ माने ए बी और सी डी ये बराबर जीवाएँ हैं, तो ए बी बराबर सी डी। तो एस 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 भुजा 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 से ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज ए ओ बी सर्वांग सम हो जाएगा त्रिभुज सी पी डी के, ये सर्वांग सम का चिन्ह है। तो जब सर्वांग सम हो जाएँगे तो सी पी सी टी से क्या लिखते हैं हम, सी पी सी टी मतलब congruent part, corresponding part of congruent triangle, C P C T से ये कोण ए ओ बी और कोण सी पी डी बराबर हो जाएँगे। ये प्रूव हो गया, ये प्रूव्ड, प्रूव्ड, प्रूव्ड हो गया। तो ये दोनों कोण बराबर हो जाएँगे, है ना। तो इस तरह से आपने इसको करना है। इसके अलावा जो एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज को आप स्वयं कर सकते हैं। चलो एक्सरसाइज कल ही करेंगे, आज इतना पर्याप्त है।